Bollywood actor Akshay Kumar और tiger shroff के ऊपर Lucknow में जूते चप्पल फेंके गए हैं। जी हाँ, दोनों अपनी फिल्म Bade Miyan Chote Miyan के प्रमोशन के लिए वहां पहुंचे थे। लोगों की भीड़ भी इन्हें देखने पहुंची। साथ ही एक फरमाइश की जो पूरी न होने पर धक्का मुक्की हुई। जूते चप्पल फेंके गए और पुलिस ने बेकाबू भीड़ पर यहां तक कि लाठी चार्ज कर डाली। जी हाँ, Akshay Kumar और Tiger Shroff इन दिनों अपनी अपकमिंग फिल्म Bade Miyan Chote Miyan को लेकर चर्चा में बने हुए हैं। ये फिल्म इस साल ईद के मौके पर रिलीज होगी। इसमें दोनों जबरदस्त एक्शन करते हुए दिखाई देंगे। अब इसके प्रमोशन के लिए वह नवाबों के शहर Lucknow पहुंच चुके हैं, जहां लोगों ने चप्पल और हेलमेट फेंके। इसके बाद भीड़ बेकाबू हो गई और पुलिस ने लाठीचार्ज भी की। आखिर क्या हुआ ऐसा कि लोगों ने Akshay Kumar पर और Tiger Shroff पर जमकर गुस्सा उतारा? तो आइए बताते हैं। जी हाँ, Lucknow में प्रमोशन के दौरान Akshay Kumar और Tiger Shroff के तमाम वीडियो सामने आ रहे हैं। Lucknow के घंटाघर पर दोनों एक्टर्स पहुंचे थे। नव भारत टाइम्स के रिपोर्टर संदीप तिवारी की रिपोर्ट्स के मुताबिक इस कार्यक्रम की सूचना मिलते ही करीब आधे घंटे में बड़ी संख्या में फैंस वहां इकट्ठा हो गए। कुछ ने तो अक्षय से गाने की फरमाइश भी की थी। एक्टर ने लोगों से शांत रहने के लिए request भी की थी, लेकिन देखते ही देखते भीड़ इस कदर बढ़ गई कि धक्का मुक्की शुरू हो गई। फरमाइश पूरा ना होने पर लोगों ने मंच पर जूते चप्पल फेंकना शुरू कर दिए। हालांकि एक्टर्स को नहीं लगे, लेकिन उस जगह पर चारों तरफ लोगों की चप्पलें फैले हुए नजर आई। इसके बाद भीड़ को काबू करने के लिए पुलिस ने लाठीचार्ज कर डाला। चारों तरफ अफरा तफरी का माहौल हो गया। इस दौरान भगदड़ जैसे हालात बन गए थे। लोग इधर उधर भागने लगे। पुलिस को कड़ी मशक्कत करनी पड़ी, तब जाकर हालात काबू में आए। उसके बाद प्रोग्राम खत्म होने से पहले ही दोनों एक्टर्स वहां से रवाना हो गए। फिल्म Bade Miyan Chote Miyan को अली अब्बास जफर ने डायरेक्ट किया है। डायरेक्टर ने सोशल मीडिया हैंडल पर फिल्म की शूटिंग से जुड़ी कुछ तस्वीरें भी शेयर की हैं। ये 10 अप्रैल को सिनेमाघरों में ईद के मौके पर रिलीज होगी। इसके लिए Akshay Kumar और Tiger Shroff लगातार अपनी फिल्म के प्रमोशन में जुटे हुए हैं, क्योंकि इस फिल्म को रिलीज होने में बस थोड़ा सा ही समय बाकी रह गया है। कुछ ही दिनों पहले ही Akshay Kumar और Tiger Shroff फिल्म के प्रोड्यूसर जैकी भगनानी की शादी में भी नजर आए थे। बात करें फिल्म की तो Bade Miyan Chote Miyan एक एक्शन फिल्म है। हाल ही में फिल्म का टीजर रिलीज किया गया था, जिसने फैंस को काफी इंप्रेस किया था। फिल्म में एक्शन और स्टंट का लेवल दोगुना बढ़ा दिया गया है। टीजर में नजर आ रहे सीन्स बताते हैं कि अक्षय और टाइगर Bade Miyan Chote Miyan में आर्मी ऑफिसर के रोल में हैं। ये दोनों एक खास मिशन पर हैं, जहां इनका दुश्मन भारत की सुरक्षा पर हाईटेक खतरा लेकर आया है। फिल्म में विलेन का रोल साउथ स्टार पृथ्वीराज सुकुमारन कर रहे हैं। पहले ही बता दिया गया था, मगर टीजर में उनका चेहरा रिवील नहीं किया गया है, लेकिन उनकी डायलॉग डिलीवरी का अंदाज ही ये बताने के लिए काफी है कि उनका विलन अवतार बहुत भौकाली होने वाला है। Bade Miyan Chote Miyan फिल्म में Akshay Kumar और Tiger Shroff के अलावा मिस वर्ल्ड रही मानुषी छिल्लर, सोनाक्षी सिन्हा और आलाया एफ भी आपको मेन लीड में नजर आएंगी। फिल्म 10 अप्रैल को ईद के मौके पर सिनेमाघरों में रिलीज होने वाली है। धन्यवाद। जुड़े रहे ऐसी बॉलीवुड अपडेट्स के लिए Bollywood Kesari के साथ।